Bigg Boss के तेरहवें सीजन ने किस कदर सुर्खियां और टी आर पी बटोरी थी, इससे तो हर कोई वाकिफ होगा। यही वजह है कि पिछले सीजन की ताबड़तोड़ सफलता होने के बाद मेकर्स ने कोरोना महामारी के बीच इसके चौदहवें सीजन का आगाज़ किया, जहां इस महामारी की वजह से सभी शूटिंग ठप पड़ चुकी थी। वहीं बिग बॉस के मेकर्स ने इस शो की शुरुआत करते हुए इसे टैगलाइन दिया कि दो हज़ार बीस में सीन पलटेगा। अब रही बात सीन के पलटने की, तो वो तो मेकर्स ने महामारी के बावजूद इसका आगाज़ करके पलट दिया, लेकिन सवाल ये उठता है कि सीन पॉजिटिव सेंस में पलटा है या फिर नेगेटिव। क्योंकि जहां तक इस शो और दर्शकों की बात करें तो ये एंटरटेनमेंट, ड्रामा, लड़ाई झगड़े, रोमांस और मस्ती का फुल डोज देता है, जिसे लोग देखना पसंद करते हैं। लेकिन इस बार शो अपने दूसरे हफ्ते में पहुंच चुका है और मेकर्स को शो में संस्कारी कंटेस्टेंट काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ रहे हैं। यानी कि इस एक हफ्ते में फैंस जितना बोर बिग बॉस को देखकर हुए हैं, उतना तो शायद लॉकडाउन ने भी उन्हें बोर नहीं किया होगा। ऐसे में जाहिर है शो को टी आर पी नहीं आएगी तो नुकसान तो मेकर्स को ही उठाना पड़ेगा। दरअसल Bigg Boss fourteen के पहले हफ्ते को बेहद ही ठंडा रिस्पॉन्स मिला है। शो में अगर सीनियर्स के तौर पर gauhar khan, hina khan और सिद्धार्थ शुक्ला की एंट्री ना हुई होती तो शो का पता नहीं क्या हाल होता, क्योंकि दर्शक का मानना है कि शो में आए ग्यारह कंटेस्टेंट्स में ना ही स्पार्क है, ना ही शो को लेकर जज्बा। इस बार शुरुआत के दो हफ्तों में कंटेस्टेंट्स की किस्मत का फैसला होना है। दो हफ्ते बाद ही खुलासा होगा कि कौन घर जाएगा और कौन शो में रहेगा। बावजूद इसके कंटेस्टेंट्स धीमी रफ्तार के साथ गेम खेल रहे हैं। वो अपनी गुड इमेज से बाहर नहीं आ रहे हैं। सभी शो में संस्कारी बने हुए हैं, भाईचारे के साथ गेम खेल रहे हैं। ऐसे में इनका ओवर संस्कारी बर्ताव मेकर्स की रातों की नींद छीन चुका है। शो से पहले काफ़ी सारे दावे किए गए थे कि कोरोना काल में बिग बॉस दर्शकों को फुल ऑन एंटरटेन करेंगे, लेकिन शो में जो भी कंटेस्टेंट्स आए उन्हें देखकर लगता है कि उनका मनोरंजन से दूर दूर तक कोई रिश्ता नाता है ही नहीं। सभी बोरिंग से नजर आते हैं। यही मेकर्स की बड़ी परेशानी बन चुकी है। उनके सामने शो को एंटरटेनिंग बनाने की बड़ी चुनौती आ खड़ी हुई है, क्योंकि टी आर पी में जहां सीज़न तेरह ने रिकॉर्ड तोड़ा था, अब सीज़न चौदह पर उस बेंचमार्क से आगे निकलने का प्रेशर है।
खैर, फिलहाल तो नए कंटेस्टेंट्स की बजाय सीनियर्स शो में एंटरटेन कर रहे हैं। ऐसे में सवाल यह है कि इन तीन सीनियर्स के शो से जाने के बाद Bigg Boss fourteen का क्या हाल होगा। अगर जल्द ही सभी कंटेस्टेंट्स फॉर्म में नहीं आए तो ये सीज़न सबसे बड़ा फ्लॉप साबित हो सकता है। वैसे आपकी इस बारे में क्या राय है और आपको इस बार का सीज़न कैसा लग रहा है, हमें कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताएं।